हलो मेरा नाम दॉक्टर दीपक क्याएकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोन तथा वैसन मुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूँ लोगों को नीन नहीं आती इसलिए लोग दवाई खाते है और दवाई से मुक्तिता कैसी मिला ना यह मैंने पहले वीडियो में बताया था अब यह वीडियो में बताने वाला हूँ कि बिना दवाई की अच्छी नीन कैसी आप ले सकते हो क्या है कि एक तो सोने के कम से कम तीन पहले आपका भूजन होना जरूरी है ताकि आपका पेट जो है न वो तब तक हलका हो जाएगा और आपको अच्छी नीना सकती है तो दूसरा यह है कि आप जब सोते है तो बेडरूम में बाकि कोई भी चीजे नहीं होना जैसा कि टीवी है वो देख रहे है कॉम्पिटर प वो चीजे रूम में नहीं होना ताकि वो आप लेते हो और वो उसके उपर काम करने की इच्छा होती है तेम्टेशन हो जाता है आप काम चालू कर देते हो और होता गया है कि उसका जो लाइट है वो लाइट अपने आखों से ब्रेन में जाता है न तो ब्रेन को ऐसा लगता जाती है तो इसलिए मोबाइल का लाइट कॉंपेटर का लाइट टीवी होंगा या और भी कोई अपने हाथ में बाकी कोई खिलो नहीं होंगे अपने बेडरूम में तो वह जिसके लाइट अपने दिमाग मतलब आख के ऊपर आ सकते वह टालना ज़रूरी है वैसी सोने के पहल है होरर मुवी या बहुत एक्साइटिंग मुवी ऐसे बिल्कुल देखने का नहीं है एकदम ऐसी मुवी देखना है कि जो मतलब मुवी देखो ही मत मैं तो बोलता हूं और ऐसे कोई लाइट लाइट कोई देखते है तो ठीक है अदरवाइस बेस्ट सोने के लिए बेस्ट कीटाब पढ़ना और जो किताब ऐसी होंगी कि जिसमें बड़े लोगों की चलितर होते है वाटो बायक्राफ हूँ या फिर कोई ऐसी मोटिवेशनल किताब है या मतलब ऐसे कोई पढ़ही की किताब है कि जो किताब पढ़ते पढ़ते आपको नीन आ जाएगी यो आप सोत वह सिर्फ दो ही चीज के लिए इस्तेमाल करना है, एक तो सोने के लिए और दूसरा सेक्स के लिए, मतलब बेड के उपर लेट के किताबे पढ़ने का नहीं, बेड के उपर लेट के मोबाइल सुनना, देखना, मोबाइल में या कोई गेम चेलना ऐसा करना नहीं, ताकि संकेत जो brain को मिलते हैं वो फिर बराबर मिलते नहीं है बेड़ अपने brain को ऐसी आदत होना चाहिए कि बेड़ पे घए तो वो conditioning होना चाहिए कि बेड़ पे जा रहे तो अपने को नीद याएंगी इसलिए बेड़ का इस्तेमाल सिर्फ नीन के लिए और सेक्स के लिए करना है दूसर कुछ लोगों को जैसा milk मतलब दूद पीने से उनको जरा दिमाग को अच्छा लगता है और ठंडा ठंडा मजी milk पित है तो लोगों को नीन आती रहती है और लोग अच्छा मतलब सोच सकते है बेड़ के उपर 15-20 मिनिट के उपर सोने कहीं नहीं है मतलब समझो 10-15 मिनिट नहीं नहीं आ रही है तो लेटे रहेंगे लेटे रहेंगे ऐसा करने नहीं है नहीं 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 आ रही है चलो उटके बाहर निकल जाना कमरे के बाहर निकल जाओ और फिर वहां जाके किताब पड़ो ऐसा नहीं होना चाहिए कि बेड़ के उपर लेटे हुए 15-20 मिनिट आ तो नहां फिर उसकी आवाज टक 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 आते रहती रात को और फिर उसके तरब देखते रहते और नीन नी आए तो फिर और परेशान ही होते जाती है तो वह क्लॉक क्लॉक नहीं रखना है बेड्रूम में और वही दिया आप करते हैं तो उसका बहुत फाइदा हो सकता है बेस्ट यह है कि आप रिलाक्सेशन एग्जरसाइज करो या मेडिटेशन करो रात को सोने के पहले मतलब सेल्फ हिपनसिस करो सेल्फ हिपनसिस आप करते हैं खुद को पूरा रिलाक्स करना और रिलाक्स करके आप सो रहे सी कल्पना करना विजॉलाइज करना और कुस्त भी इसे ऐसा दिमाग में लाना, समझें कोई मंत्र है, वो मंत्र आप बोल सकते हैं, yeah कोई अच्छी जगर पे आप जा रहे है, बहुत अच्छा लग रहा है, प्रसन ना लग रहा है, खुशी ही लग रही है, ऐसी जगर पे घुमने गए हो, तो वो एक चित्र दिमाग के सामने ल जाएगी, तो इसे यह sleep hygiene का इस्तिमाल आप करते हैं, तो definitely आप कोई भी लेने के ज़रत नहीं पड़ेगी, नीन आती नहीं ऐसा होँगा यह नहीं, और आप सब़स अब उठेंगे, तब आप fresh उठेंगे, usually 6-8 गंडे की नीन आदम को मतलब पूरी हो जाती है, 6-8 गंडे, कि को आठ घंटे में ठीक है, average में 7 घंटे, 7 घंटे में recommend करता हूं, तो वो 7 घंटी की नीन आप लेते तो आप दूसरे दिन अच्छा fresh काम कर सकते हैं, और अच्छी नीन के लिए बात बहुत ही जुरूरी है कि timing बहुत fix होना, मतलब रोज आपके बेड़ पर जाने के timing fix है, ऐस कभी 10 बजे सो रहे, कभी 1 बजे सो रहे, ऐसा रहा तो फिर नीन आती नहीं, वो जो संकेत जाते, circadian rhythm के जो संकेत जाते ब्रेंद को ठीक जाते नहीं, तो आपका time इती fix रहा, तो बराबर वो दिमाग का conditioning होता है, और वो समय पर बराबर नीन आ जाई, तो कभी सारा लोगो को यह problem होंगे नीन के, आपके संपर्क में जो लोगों को problem होंगे, जरू यह वीडियो उनको share करो, आपको अच्छा लगा तो subscribe करो, उसके बाद में जो घंटी आती है, उसके उपर भी प्रेस करो, ताकि मेरे वीडियो जो है, उसका notification आपको सबसे पहले आ जाएगा, हमारा जरू यह वीडियो, share करो, like करो, thanks for watching.